बिहारी बेजोड़ के आज के सेगमेंट में बात एक ऐसे लेखक के बारे में जिसने अपनी लेखनी से देश विदेश को एक नई सोच दी, जिसने यह बताया कि आने वाला समय कैसा होगा, हम किन किन चीज़ों पर निर्भर रहने वाले हैं। उनकी पुस्तक जब बाजार में आई तो उसे एक कमाल के रूप में देखा गया। उनकी दो पुस्तकें आम लोगों के बीच में काफ़ी पॉपुलर है, एक 1984 और दूसरा है एनिमल फार्म। उन्नीस सौ चौरासी पुस्तक पर भी भारत के साथ साथ विदेश में भी टीवी सीरियल की शुरुआत हो गई, जिसे लोग खूब पसंद कर रहे हैं। अब तक आप भी समझ ही गए होंगे हम बात कर रहे हैं जॉर्ज ऑरवेल के बारे में, जिन्होंने उन्नीस सौ चौरासी और एनिमल फार्म पुस्तक के जरिए एक नई क्रांति ला दी। जॉर्ज ऑरवेल के जन्म को लेकर काफ़ी सवाल उठते रहे। लंबे समय तक उनके जन्म को लेकर ही विवाद रहा, लेकिन बाद के दिनों में यह स्पष्ट हो गया कि वे बिहार के मोतिहारी जिले के रहने वाले हैं। उनका जन्म 25 जून 1903 को हुआ था। जॉर्ज ऑरवेल का असली नाम एरिक आर्थर ब्लेयर था। उन्होंने जॉर्ज ऑरवेल नाम लेखक के तौर पर चुना था, या कह लें कि एक लेखक के तौर पर उन्होंने रखा था। ऐसा अमूमन लगभग राइटर करते हैं, चाहे वह हिंदी के हों या फिर अंग्रेजी के। कहा जाता है कि जॉर्ज ऑरवेल ने अपने जीवन का पहला साल बिहार के मोतिहारी में ही गुजारा था, लेकिन जब वो बिहार से बाहर गए तो फिर कभी लौट कर यहाँ नहीं आए। जॉर्ज ऑरवेल के पिता रिचर्ड डब्ल्यू ब्लेयर ब्रिटिश सरकार में अफीम विभाग के अधिकारी थे। बता दें कि उस समय यह पूरा इलाका अफीम की खेती के लिए जाना जाता था। इन इलाकों में तैयार अफीम को चीन भेजा जाता था। कहते हैं कि जिस जगह पर जॉर्ज ऑरवेल का जन्म हुआ था वह अब पूरी तरह से खंडहर हो गया है। पहले के ज़माने में अफीम को रखने के लिए एक जगह का निर्माण किया गया था, जिसे हम भंडार गृह कहते हैं, वह अब जो है खंडहर के रूप में तब्दील हो गया है। अब इस पूरे इलाके में आधे से अधिक जगह पर सत्याग्रह पार्क बनाने की बात जो है सरकार की तरफ से कही जा रही है। जॉर्ज के जन्म लेने के एक साल के बाद उनकी मां इंग्लैंड चली गई। इनके कुछ दिनों के बाद जॉर्ज के पिता भी रिटायर हो गए और वो भी इंग्लैंड चले गए, इसलिए इनकी प्रारंभिक शिक्षा इंग्लैंड में ही हुई। इसके बाद वे इंग्लैंड की सेना में नौकरी करने लगे। इस दौरान साल 1924 से 27 के बीच में वे बर्मा में इंग्लिश इंपीरियल पुलिस के तौर पर नौकरी की। इसमें उन्हें बहुत मन नहीं लगा। इसके बाद वे लेखन की दुनिया में आ गए और समाज में घटने वाली घटनाओं को उन्होंने कागज़ों पर लिखना शुरू कर दिया। बर्मा में पुलिस की नौकरी करते हुए उन्होंने दो पुस्तकें लिखी, बर्माज डेथ और शूटिंग ए एलिफेंट। इस समय तक ऑरवेल समाज और समाज में घटने वाली घटनाओं से काफ़ी प्रभावित होने लगे थे। उन्हें सेना और राजनीति में समझ आने लगा था। उन्हें युद्ध और युद्ध के बाद की स्थितियां भी समझ में आने लगी थी। जॉर्ज ऑरवेल यह मानते थे कि समाज को आगे ले जाने का एकमात्र रास्ता है वह है लोकतांत्रिक समाजवाद का। ऐसे में ऑरवेल लगातार नाजी और फांसी ताकतों के खिलाफ बोलते रहे, लड़ते रहे। उस समय स्पेन में हुए गृह युद्ध में उन्होंने मुखर होकर फांसीवाद का विरोध किया था। इसी युद्ध के दौरान उनके अनुभव को लेकर उन्होंने होमेज टू कैटेलोनिया नाम की एक पुस्तक भी लिखी थी। इस दौरान वे घायल हो गए और उन्होंने अपने आप को दूसरे विश्व युद्ध से अलग कर लिया। अब वो लिखने पढ़ने में, काम करने में आगे बढ़ गए थे। उन्होंने बीबीसी न्यूज़ ज्वाइन किया, जहां वे लगातार नाजियों और साम्राज्यवादी ताकतों के खिलाफ मुखर होकर अपनी आवाज़ को बुलंद करते रहे। जॉर्ज ऑरवेल चर्चा के केंद्र में तब आए जब उनकी किताब एनिमल फार्म आई। इस किताब ने लोगों को विचारधाराओं पर सोचने को मजबूर कर दिया। इस किताब ने लोगों को सामाजिक परिस्थितियों को बताया। इस किताब ने यह बताया कि हमारे आसपास जो बीत रहा है, जो चल रहा है, उस पर हमारा नियंत्रण नहीं है। एनिमल फार्म की रचना साल 1917 में हुई, रूस की क्रांति के बाद हुई थी, जिसमें स्टालिन और ट्रॉट्स्की को उन्होंने सुअर बताया था, जो कि कार्ल मार्क्स, जो कि एक खेती करने वाले किसान के रूप में दिखाया गया था। उनके खेतों को ये सुअर नष्ट कर देता था और यह अपनी शक्ति को बनाए रखने के लिए ऐसा करता था। एनिमल फार्म के प्रकाशन में इन्हें काफ़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ा। हालांकि यह पुस्तक साल 1945 में प्रकाशित हुई। इस पुस्तक के आखिर में सुअर इंसानों से नफरत करता है, बाद में इंसानों के साथ ही होने को दर्शाया गया है। जॉर्ज की इसी तरह की एक और पुस्तक 1984 प्रकाशित हुई। इस पुस्तक में जैसे इंसानों के दिमाग को परत दर परत खोल कर रख दिया। इस किताब ने सोचने का एक नया तरीका दिया। इसने बताया कि कैसे कोई व्यक्ति नियंत्रित किया जा सकता है। इस पुस्तक ने यह भी बताया कि आप अगर बाज़ार जाते हैं तो आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी सामान नहीं खरीदते हैं, आप बाज़ार की मर्ज़ी से सामान खरीदते हैं। जॉर्ज ऑरवेल ने अपनी इस पुस्तक में उन्होंने 1948 में लिखा था कि इस पुस्तक के माध्यम से एक कल्पना कर रहे हैं कि 1984 में हमारा समाज कैसा होगा। उस समय शासन सत्ता में रहने वाले लोग किसी भी आम व्यक्ति पर कैसे नियंत्रण कर सकते हैं। इस पुस्तक में इस बात का भी जिक्र है कि किस तरह से सत्ता के विरोध में आवाज़ उठाने वाले को खामोश कर दिया जाता है। वे अपनी इस किताब में तकनीक की बात करते हैं और इसी तकनीक से आम जीवन कैसे प्रभावित हो रहा है, इस बात का भी जिक्र किया जा रहा है। इस पुस्तक के बाज़ार में आने के बाद उनकी खूब प्रशंसा हो रही थी, लोग इनकी तारीफ़ कर रहे थे, लेकिन जॉर्ज ऑरवेल की किस्मत इतनी अच्छी नहीं थी कि वे अपनी पुस्तक की प्रशंसा सुनने के लिए इतने दिनों तक जीवित रहते। साल 1950 में 46 साल की आयु में वे तपेदिक नामक बीमारी के कारण चल बसे। जॉर्ज के बारे में यह कहा जाता है कि उस समय के वे एक ऐसे लेखक थे जिन्होंने सत्ता के खिलाफ लिखने की हिमाकत की थी, जिन्होंने फासिस्टों और नाजियों के खिलाफ बोलने की हिम्मत दिखाई थी, जिनके खिलाफ आवाज़ उठाने मात्र से खामोश कर दिया जाता था। उस दौर में जॉर्ज ऑरवेल ने अपनी पुस्तकों से लोगों के बीच में एक क्रांति लाई थी। साल 2014 में टाइम्स मैगजीन ने 1945 से लेकर अब तक के लेखकों की एक लिस्ट जारी की थी, जिसमें जॉर्ज ऑरवेल का नाम दूसरे स्थान पर था। हमने शुरुआत में ही आपको बताया था कि जॉर्ज ऑरवेल की जन्म को लेकर काफ़ी विवाद था। ब्रिटिश पत्रकार इयान जैक ने साल उन्नीस सौ तिरासी में जॉर्ज ऑरवेल के घर का पता लगाया था, जिसके बाद बिहार सरकार की मदद से अब यहाँ पर म्यूजियम बनाने की बात कही जा रही है।